Welcome dear students, engineer tech family के अंदर आप सभी स्टूडेंट्स का फिर से स्वागत है। मैं राहुल, आज की इस इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं एक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स के बारे में जो एनटीए ने एक नोटिस है वो जारी की है। हालांकि ये नोटिस इन्होंने दो तारीख को ही जारी कर दिया था, लेकिन आज मैं इसके बारे में अच्छे से आपको इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा रहा हूँ। इसके बारे में क्या चीज़ें थी मैं पहले नहीं समझ पाया था, लेकिन अभी आपके बारे में मैं अच्छे से बताऊँगा अभी क्या चीज़ होती है जो आपका ये नया नोटिस आया है E W S economical weaker section, तो ये किस तरीके से आपका काम आने वाला है, तो ये चीज़ें मैं आपको अभी इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूँ। तो चलो शुरू करते हैं हमारी इस वीडियो बिना किसी देरी के। इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। साथ में लाइक एंड शेयर जरूर करना चाहिए। मुझे Unacademy पे फॉलो कीजिए, वहाँ पे मैंने आपके लिए बेस्ट बुक्स है वो प्रोवाइड कराई है JEE Main प्रिपरेशन के लिए, और आप सभी के लिए धीरे धीरे मैं सारे कोर्सेज है वो प्रोवाइड करा रहा हूँ। फिलहाल मैंने डीसी सर्किट का कोर्स है वो उपलब्ध करा दिया है। तो जैसे फॉर एग्जांपल अगर हम बुक्स की बात करें तो मैंने बुक्स में आपको लिए बेस्ट बुक्स के बारे में, अगर आप मुझे फॉलो करना चाहते हो Unacademy पे तो आपको ये वाला लिंक आपको ये वाला लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप मुझे Unacademy पे जाइए, वहाँ पे आप मुझे फॉलो कर सकते हो। ठीक है, अभी अगर हम बात करें इस तरीके से मेरी प्रोफाइल है, आप वहाँ पे मेरी प्रोफाइल को शो कर सकते हो, वहाँ पे आप मुझे फॉलो कीजिए, यहाँ पे फॉलो क्लिक करके, ठीक है, और वहाँ पे आपको काफ़ी कोर्सेज वो मिल जाएंगे आपके JEE Main प्रिपरेशन के लिए। ठीक है, और अगर देखिए मैंने यहाँ पे आपको कोर्सेज प्रोवाइड कराए हैं best books for JEE main के लिए, ठीक है, और रिसोर्सेज भी बताए हैं कि JEE Main, अगर आप JEE Main या Jee advanced का पेपर क्लियर करना चाहते हो तो उसके लिए कौन कौन से बेस्ट रिसोर्सेज है जहाँ से आप ऑनलाइन प्रिपरेशन कर सकते हो। ठीक है, और बेस्ट बुक्स के अंदर मैंने आपको अच्छे से बताया है कि आपके लिए कौन सी बुक्स अच्छी है। फॉर एग्जांपल मैंने आपके लिए फिजिक्स का अलग से पैटर्न बताया है, मैथ का अलग से और केमिस्ट्री का अलग, उसके अंदर मैंने बताया है कि आपके लिए कौन से चैप्टर से वो बेस्ट है। तो प्लीज़ आप जाइए मुझे Unacademy पे जाइए, मुझे फॉलो कीजिए, वहाँ पे आपको सारे कोर्सेज भी मिलते रहेंगे और आपको भी मैंने बेस्ट बुक्स के बारे में भी बताया है। ठीक है, तो अब अब बस वहाँ पे जाइए, आप मुझे फॉलो कीजिए। ठीक है, आपको इसी तरीके की सारी इन्फॉर्मेशन भी वहाँ पे मिलती रहेगी। तो ये चीज़ें मैं आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे नहीं प्रोवाइड करा पा रहा, लेकिन वहाँ पे Unacademy पे वहाँ पे आपको मिल जाएगी। Thank you. अभी हम हमारे लिए जो आज का जो टॉपिक है, जो नोटिस है JEE Mains का, उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। क्लास के जो स्टूडेंट्स आते हैं, वीकर सेक्शन के अंदर जो स्टूडेंट्स आते हैं, कैंडिडेट आते हैं, उनको यहाँ पे रिजर्वेशन मिलेगी। ठीक है, उनको अगर वो सेंट्रल एग्जामिनेशन ऑफ इंस्टीट्यूट के अंदर अगर एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनको वहाँ पे रिजर्वेशन मिलेगी। तो ये उनको बेनिफिट है, ये बहुत इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है आपके सभी के लिए। ठीक है, तो इसके बारे में इनको पहले अपलोड कर देना चाहिए था, जब हमारे जनवरी के एग्जाम्स जब एप्लीकेशन हुई आए थे तो वहाँ पे भी स्टूडेंट्स ने ई डब्ल्यू एम सिलेक्ट करने का मौका मिलना चाहिए था, लेकिन उस टाइम वो नहीं कर पाए थे। लेकिन अभी आपको मौका मिल रहा है, आप अपनी करेक्शन कर सकते हो एप्लीकेशन फॉर्म के अंदर। इसका कुछ भी काम नहीं है, आपका किसी तरीके से कोई कट ऑफ या उस पर इफेक्ट नहीं पड़ना, बस आपको जो रिजर्वेशन है उसका अलग से कोटा मिलेगा, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल ये किन किन स्टूडेंट्स को मिलने वाला है जो ई डब्ल्यू एस के अंदर आते हैं, मतलब इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन कैटेगरी के अंदर जो स्टूडेंट्स आते हैं वो स्टूडेंट्स ये वाला जो कैटेगरी है उसको सिलेक्ट कर सकते हैं और उनको रिजर्वेशन मिलेगा। किस तरीके से मिलेगा, अभी आपकी 11 तारीख से लेके 15 तारीख तक आपकी करेक्शन चलने वाली है, ठीक है। JEE Main अप्रैल वाले एग्जाम की रजिस्ट्रेशन तो हमारी कंप्लीट हो चुकी है, अभी आप तो कुछ कर नहीं सकते, लेकिन अभी आपको जो करेक्शन करने का टाइम मिलेगा उस टाइम पे आपको कैटेगरी चेंज करने का मौका दिया जाएगा। तो वहाँ पे आप ई डब्ल्यू एस कैटेगरी को चेंज कर सकते हो और वहाँ पे आपको अभी किसी तरीके का कोई सर्टिफिकेट वगैरह अपलोड नहीं करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आपको बाद में जब आप जब वहाँ पे इंस्टीट्यूट में जाएंगे, आप एडमिशन हो जाएगा, तो वहाँ पे आपको रिजर्वेशन के लिए वो सर्टिफिकेट है वो फिल करके दिखाना पड़ेगा। कौन सा सर्टिफिकेट है वो भी मैं आपको अभी बता देता हूँ, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल आपको डायरेक्ट बात यही है कि JEE Main अप्रैल का एग्ज़ाम अगर आप देना चाह रहे हो, मतलब आप अप्रैल का एग्ज़ाम दे रहे हो, जिन स्टूडेंट्स ने जनवरी वाला एग्ज़ाम दिया और अप्रैल वाला एग्ज़ाम दिया है दे रहे हैं, उनका तो ऑब्वियसली सेम ही होगा क्योंकि एप्लीकेशन नंबर वही लॉगिन करना था आपको, ठीक है। जो अप्रैल वाला एग्जाम दे रहे हैं वो तो करेक्शन करके उनको फ़ायदा ही हो रहा है, तो मतलब किसी स्टूडेंट्स को किसी तरीके का कोई नुकसान नहीं हो रहा। तो अभी बस आपको 11 तारीख से 15 तारीख के बीच में करेक्शन का टाइम मिलेगा, उसमें आप ये चीज़ करेक्ट कर सकते हो, ठीक है। अभी यहाँ पे आपको और बात बताता हूँ कि आप किस तरीके से करना है आपको ये करेक्शन। आपको JEE main 2019 की वेबसाइट पे जाना है, अप्रैल की जो जो अप्रैल जो एग्ज़ाम आपका, ठीक है, तो वहाँ पे आपको jeemain dot nic dot in की वेबसाइट पे वहाँ पे विजिट करना है और वहाँ पे 11 से लेके 15 तारीख तक आपको बीच में मौका मिलेगा आप अपने एप्लीकेशन फॉर्म है उसमें करेक्शन करने का, और ये चीज़ आप उसमें चेंज कर सकते हो। अब काफ़ी स्टूडेंट सोचेंगे भी मैं मेरी नहीं कैटेगरी है, मैं फिर भी ई डब्ल्यू एस सिलेक्ट कर लेता हूँ, लेकिन ऐसा नहीं करना है क्योंकि वहाँ पे आपको सर्टिफिकेट भी बाद में फिल करके देना होगा। तो इसके लिए आप ऐसी गलती मत करना, बस आप अपना जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह वो भी तैयार रख के रखना, बस अपनी कैटेगरी है उसको सिलेक्ट करके रखना है। आपको कितना रिजर्वेशन मिलने वाला है, कितना बेनिफिट होने वाला है, वो अभी तक इन्होंने कुछ इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कराई नहीं है। तो जैसे ही आपको पता चल बता दूंगा कि भी कितना रिजर्वेशन आपको मिलने वाला है, ठीक है। बाकी इतना बता रहा हूँ कि आपको मैं पूरा कि this is the same will will be required to time to filling up the application form JEE JEE advance, ठीक है। तो ये आपको जो जो आपका जो सर्टिफिकेट है, जो कैटेगरी सर्टिफिकेट आपको जरूरत पड़ेगा, आप ई डब्ल्यू एस का जो सर्टिफिकेट है वो जरूरत पड़ेगा कब, जब आप एप्लीकेशन फॉर्म फिल कर रहे हो किसका, Jee advanced का, ओके। तो काइंड you information सारी बातें मैं आपको अच्छे से समझा दिया मैंने, ठीक है। इसके अंदर कि आप अगर ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर आते हैं तो 11 तारीख से लेकर 15 तारीख के बीच में आप अपना ध्यान रखिए, एप्लीकेशन नंबर से और पासवर्ड जो आपके पास है आपका JEE Main का, उससे लॉगिन कीजिए और वहाँ पे अपनी कैटेगरी है उसको चेंज कीजिए और वहाँ पे आपको फिर रिजर्वेशन का मौका भी मिलने वाला है।
ठीक है। The application form be a print action for the considered candidate. अब इसके बाद इन्होंने पूरी नोटिफिकेशन है वो सेम दे रखी है, जैसे आप नीचे नीचे स्क्रॉल करते जाएंगे, और ये इन्होंने यहाँ पे नोटिस भी दिया हुआ है। तो ये चीज़ें आप पढ़ लीजिए अगर आपके पास अच्छे से, इनमें से कोई अच्छी, अच्छी इतनी बात नहीं है, लेकिन जो मेन बात है ये आपके लिए वो फॉर्म है। अब ये फॉर्म आपको फिल करना है, अभी इसको प्रिंट करा लीजिएगा। जब आप JEE advanced का फॉर्म फिल कर रहे होंगे तब वहाँ पे आपको ये सर्टिफिकेट है वो भी अपलोड करना होगा। तो यहाँ पे आपको सारी डिटेल्स है वो फिल करनी होगी और अपनी जो भी कैटेगरी जो भी चीज़ें है वो आपको वहाँ पे बता के सारी चीज़ें आपको अपना जो फॉर्म है वो फिल करना है JEE advanced का, और फिर उसके अंदर आपको रिजर्वेशन का भी मौका मिलेगा। तो I hope आप सभी को ये सारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना एंड कमेंट जरूर करना। फिर से लास्ट में बार फिर भी बता देता हूँ, वो स्टूडेंट्स गलती मत करना जो EWS category के अंदर नहीं आते हैं, उनका फॉर्म भी रिजेक्ट हो जाएगा और उनको किस तरीके का कोई बेनिफिट भी नहीं होने वाला है। तो जो स्टूडेंट्स सिर्फ EWS category के अंदर आते हैं वही स्टूडेंट्स ये फॉर्म, ये जो कैटेगरी है उसको चेंज करें, ठीक है। तो thank you, keep learning and keep watching my channel.